ओम शांति। 22 मई 2024 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे विश्व का मालिक बनने के लिए कर्मातीत अवस्था को प्राप्त करने का पुरुषार्थ करना है। कर्मातीत अवस्था अर्थात बंधन मुक्त, योग युक्त, जीवन मुक्त, ये तीनों ही स्टेजेस एक दूसरे से संबंधित है। जितना बंधन मुक्त होंगे उतना ही योग युक्त होंगे, जितना योग युक्त होंगे उतना ही जीवन मुक्त होंगे। जीवन मुक्त अर्थात विदेही, न्यारे, बाप समान। तो आज हम इसके लिए स्वमान लेंगे, मैं संपूर्ण पवित्र आत्मा हूँ। और इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आज हम अटेंशन देंगे, बंधन मुक्त बनना है। बंधन मुक्त बनने के लिए बाबा ने कहा, देह में रहते हुए देही अभिमानी बनकर रहना है। अर्थात देह में रहते हुए इस इन आँखों से जो कुछ भी दिखाई देता है वो देखते हुए भी नहीं देखना। अर्थात जैसे संसार में रहते हुए संसार आत्मा में ना बस जाए, जैसे पानी में बोट चलती है, पानी बोट में ना आ जाए, तब बंधन मुक्त रह सकते हैं। इसके लिए बाबा ने अटेंशन दिलवाया, कर्मेंद्रिय जीत बनना है। बंधन मुक्त बनने के लिए बाबा ने कहा, कोई बच्चा कितना भी खूबसूरत हो, तुम्हारी बुद्धि में वहां नहीं जानी चाहिए। अर्थात बंधन मुक्त आत्मा आकर्षण मुक्त। बाबा ने कहा, तुम्हारी बुद्धि में किसी भी चीज की याद नहीं आनी चाहिए। अर्थात साधनों को यूज करना है, पदार्थों को स्वीकार करना है, लेकिन आसक्ति नहीं होनी चाहिए। इसी को ही बोलते हैं सूक्ष्म और स्थूल कर्म इंद्रियों को जीतना है। क्यों? क्योंकि अभी शरीर छोड़ करके घर जाना है। घर जाने से पहले कर्मातीत बन करके जाना है, दैवी गुणों को यहाँ ही धारण करके जाना है। इसीलिए बंधन मुक्त बनने की जो दूसरी विधि बताई, अंतर्मुखी होकर के अपनी जांच करनी है, अपने अंदर देखना है कोई खामी तो नहीं।
अगर कोई खामी अपने अंदर समझते हैं उसे लिख करके बाबा को देना है। जैसे कि कोई मनसा तूफान आता है, कोई विकार तंग करता है, हैरान करता है, तो बाबा ने कहा वो लिख करके बाबा को देंगे तो बाबा समझानी देंगे कि इसका जो खामी है उसका आधार है देह अभिमान। देह अभिमान के कारण ही अंदर खामियां आती हैं। इसको निकालने की विधि फिर बाबा समझाते हैं, अपनी बुद्धि में बाप और घर की याद रहे और कहीं भी बुद्धि ना जाए, ना जाए। तो ये बंधन मुक्त बनने की विधियां बताई। फिर है योग युक्त। योग युक्त होने के लिए आज बाबा ने विशेष अटेंशन दिलवाया, सबसे ममत्व मिटाकर एक लवली बाप के साथ अपना योग रखना है। ये पुराने संबंधों को भूल जाना है, पुरानी दुनिया को भूल जाना है। बुद्धि में रहे एक बाबा दूसरा ना कोई, अर्थात बाबा ही मेरा संसार है। तो इसके लिए बाबा के साथ ही सर्व संबंधों का अनुभव करना है, क्योंकि बाबा की याद से ही आत्मा के पाप कटते हैं, आत्मा पवित्र बनती है, आत्मा लवली बनती है। इस समय स्वयं बाबा हमारा पिता है। बेहद के बाप से हमें बेहद का वर्षा मिलता है, इसलिए कहते हैं heavenly God father. Heavenly God father से हमें हेवन का, विश्व का मालिक बने का वर्षा मिलता है। इस स्मृति से सदा ही खुश रहना है। ऐसा हमें वर्षा देने वाले की याद में प्रेम के आंसू भी आ जाएं, ऐसी याद होनी चाहिए। फिर वो बागवान आता है, बागवान आकर फूलों के बगीचे की स्थापना करते हैं। वो देखते हैं आहिस्ते आहिस्ते फूल खुशबूदार बनते जा रहे हैं। एक एक खुशबूदार फूल को देख करके बहुत खुश होते हैं और कहते हैं ये फूल बहुत अच्छा है। खुशबू का अर्थ है अपने अंदर दैवी गुणों को धारण करना है, जिसके कारण बाप की नज़र मेरे ऊपर पड़े। फिर तीसरा है सर्जन। वो सर्जन हमसे बात करते हैं, जैसे डॉक्टर को अपनी बीमारी बताई जाती है, सर्जन हमसे पूछते हैं कि तुम्हें कौन सी ऐसी बात है जिससे तुम्हारे अवस्था नीचे आती है या तुम्हारे मनसा तूफान चलते हैं, तुम आगे नहीं बढ़ सकते, कौन सा ऐसी खामी है जो अटकती है। जब सर्जन ऐसे पूछते हैं तो सर्जन को सब कुछ सच सच बताना है। तो सर्जन हमें राय देते हैं, तुम तो चैतन्य हीरे हो, तुम चैतन्य हीरे तो अपने अंदर की खामी को निकाल सकते हैं, जड़ हीरे को की खामी तो नहीं निकाली जा सकती। इसलिए इस स्मृति में रहना है कि मैं चैतन्य हीरा हूँ, बाप के साथ बुद्धि योग लगा करके अपनी खामी को निकाल रहा हूँ। ये ध्यान रखना है, बुद्धि इधर उधर भटके ना। तो ये सर्जन ने दवाई दी। फिर वही टीचर भी है हमारा, टीचर हमें पुजारी से पूज्य बनने की पढ़ाई पढ़ाते हैं। इस पढ़ाई में हमें ये बताया कि ये ड्रामा सुख और दुख का खेल है, इसमें हमें हीरे जैसा बनाने की पढ़ाई हमारा टीचर पढ़ा रहे हैं। हमें एम ऑब्जेक्ट अपने सामने रखना है और सदा खुश रहना है। सतगुरु हमें आकर के पावन बनाते हैं। माशुक इस समय हमारे सामने है, जैसे कि दुनिया के आशिक माशुक एक दूसरे को देख करके सारा दिन उसी की स्मृति में रहते हैं, तो हमें भी कर्म करते समय उस माशुक की याद में रहना है। वो माशुक हमारा श्रृंगार कर रहा है, हमें औरों का भी श्रृंगार करना है। जीवन मुक्त बनना अर्थात विदेही बनना। विदेही बनने के लिए ट्रस्टी बनना होगा। जो भी हमारे पास है वो सब कुछ बाबा का है और ट्रस्टी होकर के संभालना है, उसमें हमारी बुद्धि ना चले। बाबा ही सब चीज़ का मालिक है, कुछ भी करो तो बाबा से इशारा लेते रहना है। ट्रस्टी का अर्थ है संपूर्ण पवित्रता, तो इसके लिए जीवन मुक्त का अर्थ है संपूर्ण पवित्रता। इसके लिए आज बाबा ने हमें अटेंशन दिलवाई है, संपूर्ण पवित्रता और रॉयल्टी के आधार पर ही तुम भविष्य पद प्राप्त करते हो, तो इसकी धारणा संगम पर ही करनी है। तो अपने अनादिकाल, आदिकाल, मध्यकाल और अंतकाल के अपने श्रेष्ठ स्वरूप को स्मृति में रखकर संपूर्ण पवित्रता की धारणा करेंगे तो हम जीवन मुक्त स्थिति का अनुभव करेंगे और विश्व का मालिक बनेंगे। ओम शांति।